तो वहाँ पर कई लोग तो वीडियो बनाए हैं, सबके पास वीडियो मौजूद है। वीडियो देख करके उसी हिसाब से उसका फैसला लिया जाए। वीडियो सबके पास मौजूद है, महाराज में भी और जहाँ के घटना घटी है वहाँ भी, और जहाँ का वो लड़का मारा गया है तो वहाँ भी, हर जगह की वीडियो बनी हुई है। तो वीडियो देख करके फिर उसके हिसाब से फैसला लिया जाए।
लेकिन अब प्रशासन थी वहाँ पे तो अब उन्हें संभालना चाहिए था। अब एक व्यक्ति थोड़ी ना संभाल सकता है सर कोई चीज़ को। जैसे अब हम हैं तो हम प्रशासन के सहारे तो हैं कि अगर कोई घटना हमारे घट रही है तो वो संभाल लेंगी। अब वही कुछ नहीं बोल रही हैं तो हम लोग क्या करेंगे। हम लोग साथ में जाते भी हैं जब कुछ होता है, जैसे विसर्जन होता है या होली होती है, साथ में रहते हैं हम लोग। जब कोई भी त्यौहार उनका होता है हम साथ में रहते हैं, हमारा होता है वो लोग साथ में रहते हैं।
ये लोग युवक हैं तो युवाओं से थोड़ा मैं बात करता हूँ। क्या नाम है आपका?
हाफिज़ अब्दुल हफीज़।
यहीं के रहने वाले हैं?
जी, यहीं के रहने वाले।
क्या करते हैं?
टीचर हैं, फिलहाल काम करते हैं अपने गांव में।
अपने गांव में ही काम करते हैं। ये जो घटना घटी है उसके बाद क्या बदल गया है पिछले तीन दिनों में?
बदल यह गया है कि लॉकडाउन जैसा लग रहा है, बदला क्या है, जैसा पहले था वैसा अभी भी है।
हम्म हम्म हम्म
फिलहाल इसमें हम ये कहना चाह रहे हैं, हमारे कोई त्यौहार हुआ, अभी जुलूस निकला बारहवीं शरीफ का, उसमें कोई ऐसी घटना नहीं घटी कहीं पर bahraich इलाके में।
हम्म
और अभी ये ये त्यौहार हुआ तो इसमें ये घटना घट गई। तो इस पर जो कुछ भी हुआ, हम यही कहना चाह रहे हैं कि जो है जो जिलाधिकारी हैं तो वो इसके जान बेच जो है जांच करें कि क्या से क्या हुआ, फिर उसी हिसाब से उसका सोल्यूशन निकालें। और हम लोग तो जानते ज़्यादा जानते नहीं हैं इसके बारे में।
जी, एक चीज़ बताएं कि आपने कहा कि आपका जुलूस निकला तो वहाँ इस तरह की कोई अप्रिय घटना नहीं हुई, ये यात्रा निकली तो इसमें अप्रिय घटना घट गई, तो क्या लग रहा है ऐसा क्यों हुआ?
जी नहीं घटी, हाँ नहीं घटी जी। अब ऐसा ये सब क्योंकि अब ख़ासकर जो बंदी बात हम बता दें, इलेक्शन का टाइम आने वाला है, सबसे मेन पॉइंट यही है।
हाँ।
अब हिंदू अगर मुस्लिम और हिंदू मुस्लिम करेंगे नहीं तो उनको वोट भी नहीं मिलेगा इलेक्शन का टाइम, इसलिए ये सब किया गया है।
हम्म हम्म
और क्या,
तो पहले तो पत्थर कहते हैं कि मुस्लिम समुदाय के लोगों ने ही चलाया।
तो वहाँ पर कई लोग तो वीडियो बनाए हैं, सबके पास वीडियो मौजूद है।
हम्म
वीडियो देख करके उसी हिसाब से उसका फैसला लिया जाए।
हम्म
वीडियो सबके पास मौजूद है, महाराज में भी और जहाँ के घटना घटी है वहाँ भी, और जहाँ का वो लड़का मारा गया है तो वहाँ भी, हर जगह की वीडियो बनी हुई है। तो वीडियो देख करके फिर उसके हिसाब से फैसला लिया जाए।
एक बड़ी अच्छी बात आपने कही कि जुलूस आप लोगों का त्योहार अभी निकला है तो उसमें कुछ नहीं हुआ, इस वाले त्योहार में घटना घट गई।
कुछ नहीं है। जी जी।
तो क्या लग रहा है कि हिंदू जो हैं वो जब मुस्लिम समुदाय के का कोई त्योहार होता है, उनका कोई जुलूस निकलता है, तो उसमें वो लोग कोई व्यवधान नहीं पैदा करते हैं, मुस्लिम समुदाय ने क्यों किया होगा?
अब मुस्लिम समुदाय ने, क्योंकि हम लोग तो चाह रहे हैं ना कि भाईचारा बन के रहे, लेकिन कुछ लोग होते हैं कि नहीं चाह रहे होते हैं कि भाईचारा बन के रहे, तो वो ऐसे कुछ बदतमीज़ी कर देते हैं जिसकी वजह से ये सब परेशानी उठानी पड़ती है।
लेकिन बदतमीजी तक तो बात ठीक थी, लेकिन मार दिया, जान से मार दिया। कहते हैं कि पहले तो गोली मारी, उसके बाद धारदार हथियार से मारा, उसके बाद जब पता लग गया कि मर गया, उसके बाद पत्थर से मारते रहे। ये सब कहाँ से दिमाग में, मानसिकता कहाँ से आती है? इतना इतना जहर क्यों है किसी के दिमाग में?
तो पत्थर वाली मानसिकता जो है, आपने ये सवाल किया है तो पत्थर वाली आप मानसिकता देखे हैं? पत्थर वाले जो जहाँ पर चोट लगी उसके, तो शायद आपने बात किया है तो फिर आपने देखा भी होगा कि पत्थर वहाँ पर लगा कि नहीं लगा। आपने देखा नहीं देखा?
नहीं, हमने हम तो सुन रहे हैं ना कि मार दिया, उसके बाद भी पत्थर मारते रहे लोग उसके ऊपर।
ये तो हम नहीं सुने हैं।
हाँ।
फिलहाल अगर आपके ऊपर कोई हमला करेगा जानलेवा तो आप भी अपना बचाव करेंगे ना, तो उसी हिसाब से सब जो हुआ वो हुआ।
आपको लग रहा है कि जो मस्जिद में थे या जो घर में थे उनके ऊपर किसी ने हमला किया इसलिए उन्होंने हमला किया?
आ, नहीं, ये तो हम नहीं जानते, बट इतना जानते हैं कि फ़िलहाल जो वीडियो मेरे पास आया था उस वीडियो के हिसाब से मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि आपके घर पर अगर आपका धार्मिक झंडा लगा हो और उसको कोई अन्य व्यक्ति जाकर के गिराए, गैर जो है धार्मिक वाला दूसरे जो है धर्म का हो, वो गिराए जाकर के आपका झंडा और आपकी रेलिंग भी गिर जाए, उसके साथ में छत की रेलिंग भी गिर जाए, तो आप क्या कहेंगे इस पर?
धर्म का
आप कौन सी कार्रवाई करेंगे? और चूँकि या सबसे बड़ी तो काम जो है खामियां ये हुई है प्रशासन की, पुलिस प्रशासन की, क्योंकि हम लोग का जुलूस होता है तो सब साथ में एक रोड को बोलते हैं, अगर दो रोड हैं तो बोलते हैं कि वन वे रोड से चलो, दूसरे रोड से ना चलो, क्योंकि यहाँ पर वाहन निकलेंगे। और अभी ये जब जुलूस निकला इन लोगों का नॉन मुस्लिम का, तो फिर दोनों चक्के जाम थे। अब बताओ, हम भी लोग जो है नौ बहराइच गए हुए थे उसी दिन जिस दिन यह घटना घटी है, बहराइच गए हुए थे, नौतला से आ रहे थे और नौतला में हम लोग के ऊपर रंग फेंक दिया गया, लेकिन हम लोगों ने फिर कुछ नहीं बोला। अब वहाँ पर अगर
तो होली में तो भाईचारे में रंग एक दूसरे को लगाते ही हैं,
तभी तो, लेकिन वहाँ पर जानबूझ के फेंका गया था, क्योंकि जैसे हम लोग निकले वो लोग हमको ऊपर रंग फेंक के फिर देख के हंसने लगे थे। हंसना किस बात की जो है इशारा करता है कि वो वाकई में जानबूझ के रंग फेंका गया है। बस
तो इतना अंतर क्यों आ गया है?
अब इतना अंतर क्यों आ गया है, सबको मालूम है कि क्यों आ गया है। अब कोई अगर बदतमीजी करेगा तो उसका कोई ना कोई तो जवाब जो है सोल्यूशन निकाला जाएगा ना।
देखिए और भी बहुत सारे लोग यहाँ जमा हो गए। क्या नाम है जी आपका?
जी शब्बू अली, सब्बू अली, सब्बू अली।
हैं? थोड़ा जोर से बोलिए। अच्छा, क्या करते हैं आप?
सैलून का काम करते हैं सर।
सैलून का काम करते हैं। आज खुला हुआ है सैलून कि नहीं खुला हुआ?
जी नहीं, दुकानें सारी तोड़ दी गई हैं और कल रात में टूटी है, दिन में कल और परसों रात में भी टूटी हैं दुकानें।
कहाँ पे है आपकी दुकान?
राई चौराहा पे।
राई चौराहे पे। वहां पर भी बवाल हुआ था।
जी बहुत।
क्या लग रहा है ये बवाल की वजह क्या है और क्यों ये बवाल हो गया? जो जो इलाका इस तरीके से नहीं होता था, चाहे आप लोगों का कोई जुलूस हो, पर्व त्योहार हो या उनका कोई पर्व त्योहार हो, ऐसी घटना तो नहीं घटती थी, तो फिर इस बार क्यों घटी?
लेकिन सर ये तो नहीं पता है, लेकिन अब प्रशासन थी वहाँ पे तो अब उन्हें संभालना चाहिए था। अब एक व्यक्ति थोड़ी ना संभाल सकता है सर कोई चीज़ को। जैसे अब हम हैं तो हम प्रशासन के सहारे तो हैं कि अगर कोई घटना हमारे घट रही है तो वो संभाल लेंगी। अब वही कुछ नहीं बोल रही हैं तो हम लोग क्या करेंगे।
आप लोगों को लगता है कि मान लीजिए कोई यात्रा निकल रही है, आ, कोई विसर्जन के लिए बड़ी संख्या में लोग जा रहे हैं, उसमें गाना बजाना हो रहा है, तो उसको बंद करा देना चाहिए या उसके लिए विरोध करना चाहिए?
नहीं, वो तो नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम लोग साथ में जाते भी हैं जब कुछ होता है, जैसे विसर्जन होता है या होली होती है, साथ में रहते हैं हम लोग। जब कोई भी त्यौहार उनका होता है हम साथ में रहते हैं, हमारा होता है वो लोग साथ में रहते हैं।
हम्म हम्म तो इस बार इस तरह की जो चीज़ें हुई, आप लोगों को लग रहा है कि इसके पीछे कोई कोई ऐसा प्लान था, कोई मानसिकता थी कि जानबूझकर यात्रा को रोकने की कोशिश हुई, बोला डी जे बंद कर दो तभी जा पाओगे यहाँ से, फिर हंगामा हो गया, झगड़ा हो गया?
जी। सर अब हम वहाँ तो थे नहीं कि ऐसा क्या हुआ है, तो इसके बारे में हम नहीं बता सकते सर कि क्या हुआ।
नहीं, लेकिन एक सोच तो होगी ना कि ये यात्रा जा रही है तो हम, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर आया हूँ तो आप लोगों को लगेगा कि इसको भगा देना है तो सब लोग मेरे पीछे पड़ जाएंगे, आप लोगों को लगेगा बात करनी है तो हम लोग बात कर रहे हैं।
लेकिन हम जी जी, लेकिन जैसे कि वहाँ तो ज़्यादा संख्या में लोग रहते हैं ना, जब वहाँ जब उनकी जुलूस निकली होगी तो ज़्यादा संख्या में रहते होंगे और वहाँ के लोग तो कम होंगे, तो ऐसा कैसे बोल सकते हैं सर।
अच्छा, आप लोगों को लग रहा है कि ये जो घटना घटी है इसमें कुछ मिलावटी बातें हो रही हैं।
जी। अब ये तो हम नहीं कह सकते हैं सर, क्योंकि हम वहाँ थे नहीं सर, तो हम क्या बताएं।
अच्छा, और ये जो लड़के की हत्या हुई है उस पर आप लोगों की क्या राय है?
अब ये तो होना नहीं चाहिए था, क्योंकि जैसे उन्होंने जो किया था वो प्रशासन थी उनको सज़ा देती।
हम्म
जैसे जो उन्होंने किया था, झंडा उखाड़ा था या तोड़ा था या कुछ भी किया था, तो उनको प्रशासन देती सज़ा जो देना था।
हम्म
अब उन्होंने गलत किया है तो उनको सज़ा उनको मिलेगी।
जिन्होंने गलत किया उनको सजा मिलनी चाहिए।
जी जी जी, बिल्कुल मिलनी चाहिए, क्यों नहीं मिलनी चाहिए।
आप लोग अब क्या चाहते हैं? क्योंकि अभी तो देखिए अभी पूरे इलाके में एकदम कर्फ्यू जैसा माहौल है, कुछ नहीं चल रहा है, दुकानें बंद है।
जी जी, हम ये चाहते हैं कि जिन्होंने जो किया है सर उनको सज़ा दीजिए, लेकिन जो निर्दोष जिनकी दुकानें तोड़ी जा रही हैं, नॉन मुस्लिम को मारा जा रहा है सर, उनको ये सब बंद होना चाहिए। जी।
आप लोगों को लग रहा है कि इसमें सिर्फ मुसलमान पिस रहे हैं?
जी जी बिल्कुल, ये तो हाईलाइट है, सब देख रहे हैं सर कि मुसलमान को ही रोक रोक के पूछते हैं, गाड़ी रोकते हैं कि आप किस कास्ट के हो, कह रहे हैं मुस्लिम है तो मारते हैं, गाड़ी तोड़ते हैं उनकी।
अच्छा,
लेकिन कल से कुछ बंद है अभी कुछ।
चीज़ें रुकी हैं तो।
जी, कल से।
लेकिन मेरी बहुत सारे लोगों से बात हुई तो उनका जो दूसरे समुदाय के हैं यानी कि हिंदू हैं, वो कह रहे हैं कि भाई इन लोगों ने अति कर दी थी,
जी सर देखो, जैसे कि हमारा गांव है, ठीक, तो मेरे गांव में अगर सौ <clears throat> सौ मुस्लिम घर हैं, अगर पांच हिंदू हैं, और बहराइच में ऐसी घटना होती कि कोई हिंदू अगर मुस्लिम को मार देता है, तो ये मुझे नहीं होता है कि मेरे पांच पांच घर हैं मुस्लिम हिंदू के तो उनको हम उन पर अटैक करें, ना कि उन पे करें। वहाँ देखें जो किया है जिसको सज़ा मिलनी चाहिए, यहाँ पे नहीं।
इस तरह की मानसिकता नहीं है।
जी नहीं, जी नहीं।
फिर यही सवाल है कि इस तरह की मानसिकता कहाँ से आ रही है? और जैसा कि बता रहे थे, मास्टर हैं ये, पढ़ाते हैं कि स्कूल में, तो सोचिए कि एक समझदार पढ़े लिखे व्यक्ति जो हैं वो ये कह रहे हैं कि इनके जुलूस में कोई घटना नहीं घटी, इनका इनका जो त्योहार हुआ उसमें कोई घटना नहीं घटी।
ये ये कहना ये चाह रहे हैं कि हमारे जुलूस में इसलिए घटना इसलिए तरह की नहीं घटती है कि हम किसी का ना झंडा उखाड़ते हैं, ना किसी से कोई विवाद करते हैं, अपना सीधा जाते हैं सीधा आ जाते हैं।
हम्म
ये इनका कहना था, ये कह नहीं पाए।
ये सीधा जाते हैं, सीधा आ जाते हैं। और यहाँ की जो यात्रा निकल रही थी उसमें म्यूजिक बज रहा था, गाना चल रहा था, लेकिन इस तरह की चीजें चाहता नहीं है कोई। एक बार बताइए जोर से, आप लोग क्या चाहते हैं इस तरह की चीजें हो?
जी नहीं, बिल्कुल वो बजाय उन सर उनका त्यौहार है, उनका त्यौहार है, वो कुछ भी करे, जैसे आए जैसे जाए वो उनका काम है।
हैं? आप लोग क्या चाहते हैं?
वो कोई भी गाना बजाए या कोई भी कैसे भी करे, पर किसी के ऊपर कोई अत्याचार ना करे, ये बात है सर।
किसी के ऊपर कोई अत्याचार ना करे, किसी के धार्मिक कार्यक्रम को कोई रोकने की कोशिश ना करे, किसी के धार्मिक कार्यक्रम में कोई अड़चन डालने की कोशिश ना करे, तो भाईचारा अपने आप ही बना रहेगा, भाईचारे में कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन साजिश के तौर पर या मानसिकता के तौर पर या कुछ नया ऐसा कहा जैसे जा रहा है कि राजनीति, क्योंकि अभी चुनाव आने वाले हैं तो उसके सोचे समझे कोई इस तरह की चीज़ों को अंजाम दिया जा रहा है। तो इनका भी मानना है कि जो दोषी हैं, जिन्होंने इस घटना को अंजाम दिया, जिनके ऊपर आरोप लग रहे हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, उनको सजा मिलनी चाहिए। खुद मुस्लिम कम्युनिटी के लोग कह रहे हैं। और मैं उस गांव से खड़ा होकर आपको ये रिपोर्ट दिखा रहा हूं जहां पर अगर पाँच सौ या छह सौ घर हैं तो चार सौ साढ़े चार सौ घर मुस्लिम आबादी के हैं। वीडियो जर्नलिस्ट हरेंद्र चौधरी के साथ विद्यानाथ झा, बहराइच, Navbharat.